राज्य सेवा परिक्षा 2023 को लेकर MPPSC की बैठक में फैसला कर लिया गया है जिहां जिसका इंतजार लाखों मिद्वारों को काफी समय से था PSC ने आज उस पर फैसला कर लिया है PSC ने ये साफ कर दिया है कि मेंस 2023 की तारीख आगे नहीं बढ़ेगी जिहां आपने बिल्कुल सही सुना PSC मेंस 2023 की तारीख आगे नहीं बढ़ेगी यानि परिक्षाएं 11 मार्च से ही शुरू होंगी आयोग के चेर्मेन डॉक्टर राजेश लाल महरा के साथ बोर्ट केस रस्यों की बैठक में ये फैसला लिया गया है कि तारीख आगे बढ़ाई नहीं जाएगी अब जो परिक्षाओं का शेडूल था वो वही रहेगा यानि अब ये परिक्षा जो की आगे नहीं बढ़ रही है तो जो शेडूल आयोग ने तै किया था उसी शेडूल के मुताबिक आने वाली जो परिक्षा है वो तै समय पर ही होंगी आपको बता दें कि आयोग के पास तारीख बढ़ाने की मांग से जादा इमेल तारीख ना बढ़ाने की मांग को लेकर किये गए थे इसके बाद आयोग ने ये फैसला किया बैठक के बाद जो बाते निकल कर सामने आई हैं उसमें एक बात ये भी है कि आयोग के पास काफी आपती जनक संदेश भेजे गए थे इनी सबसे मामला और बिगड़ गया आयोग इस मामले पर बीच का रास्ता निकालने की कोशिश कर रहा था लेकिन अगर मेंस को आगे बढ़ाया जाता तो आगे की परिक्षाओं का दिश्टर्ब होना लाजमी था इसलिए आयोग ने लोकसभा चुनाओ और आगे के शैडूल को देखते हुए परिक्षा आगे ना बढ़ाने का फैसला किया है दूसरी तरफ उमिद्वार लगातार 90 दिन तक ये मांग कर रहे थे कि उन्हें 90 दिन दिये जाएं ताकि वो अपनी जो तयारी है परिक्षा की वो कर सकें लेकिन अब आयोग ने अपनी तरफ से ये स्थिति स्पश्ट कर दी है कि परिक्षा आगे नहीं बढ़ेगी मेंस 2023 अपने तैस समय से ही होगी बहराल अब मैं आप से लूँगा विदा और अपडेट्स के लिए आप बने रहे हैं दसूत्र के साथ नमस्कार कर दो